वेल गाइस, इंडिया में ना ज़्यादातर लोग dishwasher को प्रीफर नहीं करते हैं और dishwasher के बारे में जानते भी नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकली ना हमें ये लगता है कि dishwasher कोई काम की चीज़ नहीं है, फालतू में शौक की चीज़ है या बहुत ज़्यादा पैसे बर्बाद करने हो तो dishwasher ले लो, इतनी प्रैक्टिकल चीज़ नहीं। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ कि जर्मनी की एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ बोन उसका नाम है, और उस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग एक dishwasher 144 यूटेंसिल्स, 144 बर्तनों को साफ करने में सिर्फ 13 से 14 लीटर पानी का इस्तेमाल करता है। और वहीं पर अगर आप लोग 144 यूटेंसिल्स धोगे घर में तो अप्रोक्स लगभग लगभग मान के चलो आप 100 से 110 लीटर पानी का कंजप्शन आप लोगों का होने वाला है। तो इतना ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है पानी के यूजेज में सिर्फ dishwasher को यूज़ करने से। और सिर्फ यही काम नहीं होता dishwasher का, और भी बहुत सारे फायदे होते हैं dishwasher के। सबसे ज़्यादा अच्छी बात तो ये कि आप लोगों का टाइम बचता है, जो बर्तन साफ होते हैं वो बहुत अच्छे साफ होते हैं और मेहनत नहीं लगती है, क्योंकि जब आप बर्तन धुलते हो ना आपके हाथों को भी बहुत नुकसान होता है, जो हाथों की सॉफ्टनेस होती है वो चली जाती है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें dishwasher हेल्प करता है, जिसके बारे में इस वीडियो में हम आपको इन डिटेल बताएंगे। और अगर आप लोगों को एक dishwasher खरीदना है अपने घर के लिए और सबसे बेहतरीन dishwasher खरीदना है तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए होने वाला है दोस्तों, क्योंकि dishwasher ना इतनी काम की चीज़ है कि अगर आप इसको अपनी मदर को या अपनी वाइफ को, सिस्टर को, किसी को भी गिफ्ट करोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी और उनके लिए यूजफुल चीज़ ही हो जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपसे वे सारी बातें डिस्कस करूंगा जो आप लोगों को जाननी जरूरी है dishwasher लेने से पहले। क्यों? क्योंकि 20 30 40 हज़ार रुपए के dishwasher आते हैं, एक बार लेके कई साल तक चलते हैं और बहुत काम की चीज़ होती है। ऐसे में आप अपने पैसे हमारे रहते हुए कहीं गलत जगह लगा दो तो हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। सबसे पहले आप लोगों को बताएंगे कि dishwasher लेने से पहले क्या-क्या आपको जानना है, किन-किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। उसके साथ में हम आपको ये भी बताएंगे कि इंडिया में आने वाले फिलहाल के टाइम पे सबसे बेहतरीन dishwasher कौन से हैं जो आप कंसिडर कर सकते हैं अपने लिए। तो प्लीज मेक श्योर कि आप इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें ताकि आप लोगों को सारी चीज़ों का पता चल जाए और अपने लिए best dishwasher ले भी पाएं। वीडियो शुरू करने से पहले अपना नाम बता देता हूं दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है प्रशांत चौधरी, आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल ProductBazar, और अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो क्योंकि इसी तरीके की वीडियोस पे आती रहती है। तो अब भाई इन डिटेल में बात करते हैं क्यों चाहिए dishwasher, किस काम में आता है dishwasher. अब सीधी सी बात है भाई, dishwasher किस लिए होता है, बर्तन धुलने के लिए होता है, लेकिन सिर्फ यही चीज नहीं है। अगर हम प्रैक्टिकली देखेंगे ना दोस्तों, dishwasher से जो बर्तन धुलते हैं वो सिर्फ नॉर्मली धुलाई नहीं होती, वो बहुत ही ज्यादा हाइजीन वॉश होती है। क्योंकि dishwasher में ना 70 डिग्री सेल्सियस वाटर बॉयल होता है तो जाके आपके जो है सारे बर्तन क्लीन होते हैं। तो आपके जो बर्तन होंगे ना, यूटेंसिल्स होंगे, वो बैक्टीरिया फ्री काफी क्लीन बर्तन जो है आप लोगों को मिलेंगे। ऐसे बर्तन आप हाथ से तो बिल्कुल भी नहीं धो सकते। इसके अलावा जो स्लिपरी यूटेंसिल्स होते हैं ना, आपने कभी ना कभी बर्तन धुलते हुए अपने हाथों से बर्तन गिराए होंगे, तोड़े होंगे, ये चीज आम है हो जाती है। तो इस चीज का खतरा भाई dishwasher में बिल्कुल भी नहीं रहता। इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया, आपके हाथों को बहुत आराम मिलता है, मेहनत नहीं करनी पड़ती, आपके हाथ की सॉफ्टनेस बनी रहती है।
नेक्स्ट जो चीज़ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट कि dishwasher अगर आप लेते हो ना तो आपका बहुत सारा टाइम बचाता है। और जैसे कि हम सभी को पता है टाइम इज मनी, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यही नहीं, dishwasher यूज करने से भाई आप 80% तक वाटर भी सेव करते हो। And last but not the least, dishwasher से अगर आप यूटेंसिल साफ करते हो, धुलते हो, तो आप लोगों को क्लोथ का यूज नहीं करना पड़ता, जैसे आपको मैनुअली जब आप बर्तन धुलते हो तब यूज करना पड़ता है। तो बहुत सारे फायदे हैं यहाँ पर dishwasher, और इंडिया में भी बहुत सारे dishwasher आते हैं। तो ये तो चीज़ हो गई भाई कि आप लोगों को dishwasher क्यों कंसिडर करना चाहिए। लेकिन अब बात करते हैं कि dishwasher कंसिडर करें तो किस साइज का dishwasher कंसिडर करना चाहिए और कितनी उसमें प्लेस सेटिंग्स होनी। प्लेस सेटिंग बेसिकली जैसे कि नाम है प्लेस सेटिंग्स, ये एक पोर्शन होता है बेसिकली जहां पर आप अपने यूटेंसिल्स बर्तन रख सकते हो। जैसे एक प्लेस सेटिंग के अंदर आप एक डिनर प्लेट रख सकते हो, एक डेजर्ट प्लेट रख सकते हो और एक गिलास रख सकते हो। इसके अलावा एक चाय का कप, एक जो सूप वाला बोल होता है वो, चाकू, छुरी, चम्मच, मतलब इस तरीके की चीजें आप एक प्लेस सेटिंग में रख सकते हो। तो अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आपके घर में 2 से 3 मेंबर हो तो आप लोगों को 8 प्लेस सेटिंग वाला जो है dishwasher कंसिडर करना है। अगर 3 से 6 मेंबर हो तो 12 प्लेस सेटिंग वाला dishwasher आप लोगों को कंसिडर करना है, और 6 से ज्यादा मेंबर्स हो तो आप लोगों को 14 प्लस प्लेस सेटिंग्स वाला dishwasher कंसिडर करना है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि भाई आप लोगों को dishwasher खरीदने से पहले ना कहां पर उसको रखना है, उसका डायमेंशन और स्पेस एरिया देख लेना है, और ये बहुत जरूरी है क्योंकि dishwasher एक ऐसी चीज है जिसको आप एक प्रॉपर प्लेस पे रख दोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। तो आपको सबसे पहले अपने लिए एक प्रॉपर स्पेस फाइंड आउट करना है और dishwasher का गेट ओपन करने के लिए भी आप लोगों को प्रॉपर स्पेस देना है। और इसके साथ साथ में इस भी चीज का आपको ध्यान रखना है कि जहां पर भी आप अपना dishwasher प्लेस करोगे वहां पर 3 पिन 15 एम्पियर का सॉकेट अवेलेबल हो ताकि आप अपने dishwasher को कनेक्ट कर पाओ। एंड इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपको वाटर इनलेट और आउटलेट के लिए भी वहां पर स्पेस देखना है। तो ये सारी चीजें थी आपको dishwasher सेट करने के लिए जो जरूरी रहेगी, जो आपको पहले जाननी जरूरी है। अब नेक्स्ट डाउट आता है ना भाई, वो आता है बर्तनों के बारे में, कौन कौन से बर्तन रखने चाहिए, कौन कौन से नहीं रखने चाहिए, बहुत सारे डाउट्स रहते हैं। तो आप dishwasher में ना स्टेनलेस स्टील के बर्तन बहुत ही आराम से धुल सकते हो, ग्लास यूटेंसिल्स या सिरेमिक यूटेंसिल्स भी बहुत आराम से धुल सकते हो, और ऑब्वियसली जो dishwasher सेफ प्लास्टिक जो है यूटेंसिल्स रहते हैं उनको भी आप इजीली वॉश कर सकते हो dishwasher में। कौन से बर्तन नहीं धुल सकते वो भी बता देता हूं, जैसे एल्यूमिनियम के बर्तन बिल्कुल भी नहीं धुलने हैं, आयरन मतलब लोहे के बर्तन वैसे होते भी नहीं है बट धुलने भी नहीं है, वुडन यूटेंसिल्स लकड़ी के बर्तन भी नहीं धुलने हैं, और एंड कुछ ऐसे नॉन स्टिक यूटेंसिल्स भी होते हैं जो dishwasher फ्रेंडली नहीं होते हैं। वैसे तो ज्यादातर जो नॉन स्टिक यूटेंसिल्स होते हैं उनको आप आराम से धुल सकते हो, बट कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिनमें आप लोगों को ध्यान रखने की जरूरत है। और ये सब इसीलिए क्योंकि dishwasher 70 डिग्री सेल्सियस तक पानी को गर्म करता है, उसके बाद में आपके बर्तनों को धुलता है, तो dishwasher फ्रेंडली यूटेंसिल्स होने जरूरी है। अब dishwasher में ना भाई फिल्टर भी आते हैं। अब फिल्टर भी दो तरीके के आते हैं, एक तो आता है सेल्फ क्लीन फिल्टर, एक आता है मैनुअल क्लीन फिल्टर। नाम से ही आप लोगों को पता चल गया होगा, जो सेल्फ क्लीन फिल्टर होता है उसको आप लोगों को साफ करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन जो मैनुअल फिल्टर होता है ना उसको आप लोगों को साफ करने की जरूरत यहाँ पर पड़ेगी। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं भाई, एनर्जी एंड वाटर कंजप्शन, कितनी इलेक्ट्रिसिटी यूज करता है, कितना वाटर कंजप्शन जो है बेसिकली लेता है। dishwasher ना बेसिकली 8 से 10 लीटर पानी का इस्तेमाल करता है एक वॉश साइकिल को कंप्लीट करने में।
और ये लगभग 20% पानी होता है। मतलब अगर आप हाथों से बर्तन को धुलते हो तो उसके मुकाबले सिर्फ 20% आप लोगों का वाटर कंजप्शन होने वाला है dishwasher में। ये तो थी वाटर कंजप्शन की बात। अगर इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की बात करें तो dishwasher लगभग एक यूनिट के आसपास जो है इस्तेमाल करता है पर वॉश। थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो जाता है, थोड़ा बहुत कम भी हो जाता है, डिपेंड ऑन वॉश साइकिल्स और किस तरीके का आपका dishwasher है। वैसे ना एक साइकिल में dishwasher 60 टू 90 मिनट्स के लिए चलता है। अब एक यहाँ पर चीज और आ जाती है, वो है भाई नॉइज लेवल। dishwasher है घर में हम चलाएंगे एक घंटा दो घंटा जितना भी चलाएंगे तो वो कंटिन्यूसली आवाज करेगा, उसमें मोटर है घूमेगा। तो यहाँ पे हमें ये चीज जरूर कंसिडर करनी है कि जो dishwasher हो ना उसकी आवाज बहुत ज्यादा कम हो, क्योंकि ज्यादा आवाज किसी भी चीज की अगर लगातार आएगी तो वो आपको इरिटेट कर देगी। तो यहाँ पर हम लोगों को ध्यान रखना है कि dishwasher लेना है लेकिन 45 टू 50 डीबी तक जो है उसका नॉइज लेवल हो, इससे ज्यादा ना फिर थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। अब बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स की जो आप लोगों को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है dishwasher लेने से पहले, भले ही कोई भी dishwasher हो। देखिए यहाँ पर एक सीधी सी चीज है, आपके dishwasher में जितने ज्यादा फीचर होंगे ना उतना ही ज्यादा वैल्यूएबल आपका dishwasher यहाँ पर हो जाएगा। एंड हमेशा आप लोगों को dishwasher की ट्रे भी चेक करनी है, उसकी इंटीरियर क्वालिटी भी चेक करनी है, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया 70 डिग्री सेल्सियस तक पानी गर्म होता है, तो ऐसे में इंटरनल जो है कोई डैमेज ना आ जाए, कोई ऐसा जो है बिल्ड क्वालिटी में कोई ऐसी चीज ना हो जो बहुत जल्दी से खराब हो जाए। ये आप लोगों को ध्यान में रखनी बहुत जरूरी है। और आजकल ना बहुत अलग-अलग अच्छे फीचर्स आने लग गए हैं मार्केट में, जैसे कि एक फीचर है कि हाइट एडजस्टेबल dishwasher आते हैं, वो होना बहुत बढ़िया चीज़ है क्योंकि आप उसमें बेसिकली हाइट एडजस्ट कर सकते हो अपने बर्तनों के हिसाब से। इसके अलावा ऑटो रेज्यूम फीचर भी आता है, मतलब अगर लाइट चली गई बर्तन धुलते धुलते तो लाइट आने के बाद में वो साइकिल आपकी वहीं से स्टार्ट हो जाएगी एंड आपके जो है बर्तन कंप्लीटली रेडी हो जाएंगे। इसके अलावा चाइल्ड लॉक फीचर भी आप लोगों को dishwasher में मिलता है। ऑटो रिफ्रेश या साइकिल सिलेक्शन ऑप्शन भी होना चाहिए क्योंकि कुछ कुछ बर्तन होते हैं जिनको दो बार धुलने की जरूरत पड़ती है। इसके अलावा एक फीचर आता है भाई स्पेशल जोन नाम का। ये क्या होता है कि आपके बर्तन के कोने कोने को प्रॉपरली क्लीन करता है 99.9% बैक्टीरिया को निकाल के, तो ये भी बहुत जरूरी चीज है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज dishwasher में जो होनी चाहिए आप लोगों को ध्यान रखनी है वो है वाटर फिल्ट्रेशन। dishwasher क्या करता है, पानी को यूज करता है बर्तनों को धुलने में, एंड जब वो पानी गंदा हो जाता है उसको फिल्टर आउट करके दोबारा से यूज करता है। तो इससे क्या होगा कि आप एक ही पानी से, मतलब काफी कम पानी से अपने बर्तनों को कंप्लीटली अच्छी तरीके से धुल पाओगे। और इसके अलावा ना हाफ लोड फीचर भी होना चाहिए, ये फीचर बहुत काम का है, इससे आपकी 10% पावर की सेविंग भी होगी और 20% तक आप लोगों की डिटर्जेंट की भी सेविंग होगी। अब नेक्स्ट चीज है भाई जो बहुत ज्यादा जरूरी समझते हैं हम आप लोगों को बताना, वो है dishwasher का मंथली मेंटेनेंस, क्योंकि ये मैटर करता है। इसी वजह से वीडियो शायद बहुत ज्यादा लंबी भी हो जाए, क्योंकि आपके इस चैनल पे ना ये एक ऐसी वीडियो है जिसपे मान के चल सकते हो कि बहुत ज्यादा हमने रिसर्च करी है, उसके बाद में ये वीडियो हम आप लोगों के सामने लेके आए, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा बट सुन लेना। तो dishwasher का ना एक एवरेज होता है कि अगर आप 3 से 6 लोगों की फैमिली है और आप लोग बर्तन धुल रहे हो प्रॉपर तरीके से पर डे के हिसाब से, तो जो टोटल मेंटेनेंस खर्च आपका आएगा वो लगभग 800 रुपीज से 1200 रुपीज के आसपास आएगा।
इंक्लूडिंग डिटर्जेंट, जो उसमें जो है रिंस एड डलता है, वो जितनी भी चीजें डलती है सबको मिला के टोटल मेंटेनेंस 800 से 1000 रुपए, 1200 रुपए तक आप लोगों के dishwasher का आता है। और ये मेंटेनेंस ना इलेक्ट्रिसिटी मिला के है, इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन हमने यहाँ पर इंक्लूड करा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि जो मैंने रिंस एड या सोल्ट वोल्ट का नाम लिया था ये है क्या, इनके बारे में बात करते हैं। देखिए जो रिंस एड होता है ना वो बेसिकली बर्तनों पे पानी नहीं टिकने देता। इससे क्या होता है ना कि आपके बर्तन पे व्हाइट स्पॉट्स नहीं बनते, बहुत ज्यादा क्लीन रहते हैं बर्तन। और dishwasher में ना सोल्ट भी डलता है। सोल्ट क्या होता है, नमक नहीं होता है, वो सोल्ट दूसरी चीज होती है। उससे क्या होता है कि जो पानी की हार्डनेस होती है ना वो कम होती है, क्योंकि जब पानी की हार्डनेस कम हो जाएगी तो डिटर्जेंट उसमें ज्यादा अच्छे से घुल पाएगा एंड आपके बर्तन ज्यादा अच्छे से साफ हो पाएंगे। खैर इन डिटर्जेंट, सोल्ट्स और रिंस एड के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाके इन्हें चेकआउट कर सकते हो। अब बात करते हैं प्राइस के बारे में। एक जो है मैं आप लोगों को एवरेज बता देता हूं। जो 8 Place Setting के dishwasher आते हैं ना उनका प्राइस स्टार्ट हो जाता है बीस हजार रुपए से। जो 12 Place Setting के dishwasher आते हैं वो लगभग तीस हजार रुपए के आसपास आते हैं, थोड़ा बहुत कम ज्यादा। और जो 14 Place Setting है उससे ज्यादा Place Setting के dishwasher होते हैं ना वो चालीस चालीस पचास पचास हजार रुपए तक आते हैं। तो हाँ कॉस्टली है बट काम की चीज है। अब वारंटी की बात करते हैं भाई, और वारंटी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। प्रोडक्ट तो ले लिया लेकिन उसकी वारंटी का क्या, तो वारंटी हमें सीधी सी बात है कि जितनी ज्यादा वारंटी मिले उतनी लेनी है। लेकिन यहां पर आप लोगों को एक चीज का ध्यान रखना है कि जब भी आप लोगों को dishwasher खरीदना है वहां पर एक्सटेंडेड वारंटी आप साथ में लो। जहां भी आपको मिल रही है हमेशा ऐसे हैवी अप्लायंसेज में आप लोगों को एक्सटेंडेड वारंटी प्लान्स लेने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर dishwasher एक ऐसी चीज होती है जिसको काफी ज्यादा लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग यूज करते हैं। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है। अब नेक्स्ट बात आती है भाई इंस्टॉलेशन की, और इंस्टॉलेशन एक ऐसी चीज है कि आप लोगों के जेब से ना ज्यादा से ज्यादा पैसे निकाले जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि इंस्टॉलेशन टीम के ना हर एक आइटम पे आपको लगभग लगभग डबल पे करना पड़ता है। तो मेक श्योर कि आप ये सारे आइटम्स ना या तो ऑनलाइन परचेज कर लो या आप ऑफलाइन मार्केट से परचेज कर लो, आप लोगों के पैसे बचेंगे। क्योंकि इंस्टॉलेशन में आप लोगों की छोटी चीज से लेके टैप से लेके वाटर इनलेट तक सारी चीजें, एडेप्टर वगैरह सारी चीजें लेनी पड़ती है। लेकिन इस वीडियो में हमने आप लोगों को वही dishwasher सजेस्ट करे हैं जिन पे आपको इंस्टॉलेशन पे कोई भी कॉस्ट ना देना पड़े, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इंस्टॉलेशन हो। और एक बात मैं फिर भी आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोग अगर मान के चलो बाहर से इंस्टॉलेशन भी कराते हो ना, तो इंस्टॉलेशन के लिए आप कोई भी सामान बाहर से लोगे तो उस पर आपके dishwasher की वारंटी अवॉइड नहीं होगी। बहुत से लोगों के डाउट रहते हैं, इस वजह से बात बता रहा हूं मैं। अब इंस्टॉलेशन भी ना अलग अलग टाइप की होती है। सबसे पहला टाइप तो होता है built in type. Built in type क्या होता है कि किसी काउंटर टॉप, मतलब किसी डेस्क के या किसी फ्रेम में वो फिट हो जाए नीचे आराम से। ये ज्यादातर फॉरेन हाउसेज में, वेस्टर्न कंट्रीज में यूज होता है। अपने इंडिया में इतना ज्यादा काउंटर टॉप जो है नहीं बनवाते हैं, बट ये एक टाइप ऑफ dishwasher होता है। लेकिन इस टाइप की इंस्टॉलेशन ना बहुत बढ़िया होती है, आपका प्लेस बचाती है, एकदम से जो है बढ़िया साइड में फिट हो जाता है आपका dishwasher. दूसरे होते हैं भाई फ्री स्टैंडिंग और काउंटर टॉप। फ्री स्टैंडिंग का मतलब कि आप उसको कहीं पर भी रख दो और वहां पर यूज कर लो, या किसी प्लेस पे काउंटर टॉप के ऊपर वगैरह रख के आप उसको यूज कर पाओ। और तीसरा टाइप होता है पोर्टेबल। पोर्टेबल नाम से ही पता चल रहा है कि आप उसको कहीं पर भी प्लेस करके अपने बर्तनों को धुल पाओ। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में जो आप लोगों के काम आएगी अगर आप लोग dishwasher लेते हो तो। आपको ना अपने dishwasher को हर एक महीने में एटलीस्ट एक बार डीस्केल करना चाहिए। इससे क्या होगा कि जब हम दिन में दो दो तीन तीन बार बर्तन धुलते हैं तो dishwasher के इंटीरियर में बेसिकली कुछ चीजें जम जाती है, तो डीस्केल करने से वो सारी चीजें रिमूव हो जाती है एंड आपका dishwasher साफ हो जाता है। अब डीस्केल कैसे करते हैं ये मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को एक कप लेना है, फिर उसमें विनेगर डालना है, फिर उसको हिलाना है और नहीं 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 पीना नहीं है, ये ये चाय थी, पीना नहीं है। आपको उसको रख के अपने dishwasher में एक साइकिल चला देनी है और आपका dishwasher डीस्केल हो जाएगा। और एक और चीज है कि dishwasher में बर्तन रखने से पहले ना आप लोगों को उन बर्तन को गीला करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको क्या है कि जो बड़े-बड़े फूड आइटम से कुछ भी ऐसी चीज होती है ना, आपको बस उनको हटा देना है और नॉर्मली अपने बर्तनों को dishwasher में रख देना है। तो ये तो थी वही चीजें जो आप लोगों को जाननी जरूरी थी dishwasher के बारे में। अब ना आप लोग एक्सपर्ट बन चुके हो अगर आप लोगों को अपने लिए dishwasher चाहिए तो। अब बात कर लेते हैं कि इंडिया में सबसे बेहतरीन पांच dishwasher कौन-कौन से हैं जो आप कंसीडर कर सकते हैं, जिनकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी, आफ्टर सेल सर्विस भी अच्छी मिलेगी, मेंटेनेंस भी कम होगा, इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी कम होगा और आपके बर्तनों का हाइजीन भी मेंटेन रहेगा। तो नंबर फाइव पे भाई हमारी तरफ से आता है गोदरेज का Eon dishwasher. दोस्तों गोदरेज के प्रोडक्ट बहुत ही बेहतरीन आते हैं और ये dishwasher आपको एट Place Setting में मिलेगा। वैसे तो ये dishwasher 12 Place Setting और 13 Place Setting में भी अवेलेबल है। आप लोगों को चाहिए होगा तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इस dishwasher में आपको 70 डिग्री सेल्सियस पे हाइजीन क्लीन जो है बर्तन मिल जाएंगे, एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी मिल जाएगा, उसके साथ में सेवन वॉश प्रोग्राम्स मिल जाएंगे और दो स्प्रे लेवल्स भी मिल जाएंगे। इसके अलावा खास बात यह है कि सेल्फ क्लीनिंग फीचर भी मिल जाएगा, आप लोगों को साफ करने की भी जरूरत नहीं है। बहुत अच्छे से ये काम करेगा और काफी लंबे टाइम तक करेगा। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है दोस्तों गोदरेज की तरफ से आने वाला, और इसमें ब्रांड आपको देती है दो साल की वारंटी। और प्राइस की बात करें ना तो आज की डेट में इसका प्राइस लगभग बाईस हजार रुपए के आसपास है। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट हो सकता है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर के प्रोडक्ट की भाई, और ये आता है अमेजन बेसिक की तरफ से आने वाला dishwasher. अब देखो मैं एक बात बताता हूं आप लोगों को, जो अमेजन है ना, अमेजन बेसिकली आप लोगों को पता है कि सबसे बड़ी ब्रांड है, और अमेजन के जो प्रोडक्ट्स आते हैं ना, जो खुद के प्रोडक्ट्स आते हैं Amazon Basics के, वे बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट्स होते हैं। खास बात ये होती है कि उनमें आपको फीचर्स तो सारे मिल जाएंगे, लेकिन मार्केट में उनका प्राइस आपको सबसे कम मिलेगा। तो अगर आप सस्ते में अपने लिए एक अच्छा dishwasher परचेज करना चाहते हो ना, तो ये वाला dishwasher आप कंसिडर कर सकते हो। ये dishwasher आपको एट Place Setting में मिल जाएगा, सिक्स Place Settings में मिल जाएगा और ट्वेल्व Place Settings में भी मिल जाएगा। इसमें भी आपको हाइजीन साइकिल मिलती है at seventy degree Celsius, six wash programs मिल जाते हैं और दो स्प्रे लेवल्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे। एंटी बैक्टीरिया फिल्टर भी आप लोगों को मिल जाएगा। और, और खास बात यह है कि ये सिर्फ आठ लीटर पानी का यूज करता है एक कंप्लीट वॉश साइकिल को करने में।
दो साल की ब्रांड इस जो है dishwasher पे वारंटी देती है और प्राइस जैसे कि मैंने बताया था सबसे कम होने वाला है इसका आज की डेट में लगभग सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का प्राइस है। इसका भी बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। लेकिन अब बढ़ते हैं एक प्रीमियम प्रोडक्ट की तरफ और मेरा one of the most favourite product की तरफ। ये है दोस्तों Bosch की तरफ से आने वाला dishwasher. ये ना आपको 13 प्लेस सेटिंग्स में मिलता है, मतलब आपकी लार्ज फैमिली है ना तो ये dishwasher बहुत ही बेहतरीन आपके लिए रहने वाला है। दोस्तों Bosch का dishwasher है, Bosch के प्रोडक्ट इतने प्यारे होते हैं, प्रीमियम प्रोडक्ट्स होते हैं, उनमें आपको किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं आएगी एंड डेफिनेटली जो आपके बर्तन है वो भी काफी बढ़िया तरीके से क्लीन होंगे। इस पे भी आपको 70 डिग्री सेल्सियस पे हाइजीन क्लीनिंग मिलेगी। 13 Place Setting के साथ में 6 वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं एंड 2 स्प्रे लेवल आप लोगों को मिल जाएंगे। एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी आप लोगों को मिल जाता है एंड ये ना 10 लीटर वाटर यूज करता है एक वॉश साइकिल को कंप्लीट करने में। दो साल की वारंटी के साथ में दोस्तों आप लोगों को ये मिलता है और आज की डेट में इस प्रोडक्ट का प्राइस है फोर्टी थाउजेंड रुपीज, चालीस हजार रुपए। और चालीस हजार रुपए के अंदर ये सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट दोस्तों डेफिनेटली आप लोगों के लिए हो सकता है। इसका भी मैं बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। हालांकि फीचर्स इनमें और भी बहुत सारे होते हैं डिजिटल फीचर्स, जिनके बारे में हम अभी बात करेंगे तो ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। अब नंबर टू पर आता है भाई Faber की तरफ से आने वाला 14 Place Setting का Free Standing Dishwasher. दोस्तों Faber के भी बहुत प्यारे प्यारे प्रोडक्ट्स आते हैं, ये भी उनमें से एक ऐसे प्रोडक्ट होने वाला है। 14 Place Setting के साथ में मिलता है, मतलब लार्जर कैपेसिटी एंड जो प्राइस का होने वाला है वो बहुत से कम होने वाला है आज की डेट में अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। ये 14 Place Setting वाला है। बाकी Faber में आपको 12 Place Setting में भी dishwasher मिल जाएगा, उसका लिंक आपको नीचे डायरेक्टली मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट हो सकता है क्योंकि इसमें आपको 8 वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं और 3 स्प्रे आर्म मिलती है। 3 स्प्रे आर्म का मतलब है कि थ्री डी वॉश मिलता है, आपके बर्तन और ज्यादा अच्छी तरीके से चारों तरफ से क्लीन होते हैं। मतलब आपके बर्तनों का कोना कोना, भले ही किसी भी तरीके के बर्तन हो, बहुत ही अच्छी तरीके से ये वाला dishwasher साफ कर देगा। और उसके साथ में ये 2 साल की वारंटी के साथ में आज की डेट में आता है। तो इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। लेकिन अब बात करते हैं हमारी लिस्ट पे आने वाले विनर प्रोडक्ट की, मेरे पर्सनली सबसे फेवरेट प्रोडक्ट की। दोस्तों ये है LG की तरफ से आने वाला 14 Place Settings वाला dishwasher. ये भाई आपको 14 Place Setting में मिलेगा, लार्ज फैमिली के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। वैसे और प्लेस सेटिंग्स में मिलता है, वो मैं डायरेक्टली नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। एंड इसमें आपको क्वाड वॉश टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जिससे आपको मल्टी प्रेशर सिस्टम मिल जाते हैं, बर्तनों पे जो है पानी बहुत अच्छी तरीके से लगता है। And multi motion spray arms भी मिलती है, मतलब मोशन चेंज होते रहते हैं और आपके जो है बर्तनों पे स्प्रे होता रहता है, आपके बर्तन साफ होते रहते हैं। इससे बहुत ज्यादा अच्छी क्लीनिंग मिलने में हेल्प होती है। इसमें आप लोगों को भाई काफी ड्यूरेबल स्टील के फिल्टर्स मिलते हैं और इसमें आपको four plus two spray arms मिलती है, तो ये भी एक डेफिनेटली कंसिडर करने वाली चीज हो गई। और इसमें आपको मिलता है भाई inverter drive direct motor. Inverter drive direct motor क्या होता है कि इन्वर्टर मोटर होने की वजह से ना ये काफी ज्यादा एफिशिएंट हो जाता है, काफी ज्यादा स्मूथली रन करता है, आवाज और वाइब्रेशन बहुत कम रहेगी और इसकी जो साइकिल्स होंगी वो बहुत बेहतरीन तरीके से काम करेगी। और इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव मोटर होने की वजह से ना ये one of the silent dishwasher हो जाता है इन इट्स क्लास। और इसमें भाई आपको स्मार्ट थिन ऐप कनेक्टिविटी भी मिल जाती है, जिससे आप बेसिकली स्मार्ट कंट्रोल कर पाओगे, अपने फोन से इसको डायग्नोज भी कर पाओगे। और ये dishwasher ना भाई आपको दो साल की वारंटी के साथ में मिलता है एलजी की तरफ से। दोस्तों ये one of the best product होने वाले हैं इंडिया में आज की डेट में आने वाले। जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने आपको बताए ये अलग अलग प्लेस सेटिंग्स में भी आते हैं। आप लोग चिंता मत कीजिए, इन सभी प्रोडक्ट्स के जो बेस्ट बाय लिंक्स हैं मैं वो डायरेक्टली नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए डाल दूंगा, आप वहां से जाके चेकआउट या परचेज कर सकते हैं। एंड जितने भी लोगों ने ये वीडियो यहां तक देखी है ना, I am pretty sure कि आप लोगों को dishwasher के बारे में सारी नॉलेज हो चुकी है और अब आप अपने घर के लिए सबसे best dishwasher कंसिडर करेंगे। तो ये सारी चीजें थी भाई dishwasher लेने से पहले जो आप लोगों को जाननी जरूरी थी। उम्मीद करता हूं इस वीडियो ने आपके कुछ ना कुछ डाउट्स कंफ्यूजन सोल्व करे होंगे, कहीं ना कहीं हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी हो तो अपनी इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि आप लोगों के एक सब्सक्रिप्शन से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और इस तरीके की वीडियोस आपके इस चैनल पे आती रहती है। इसके अलावा अभी भी अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया हो ना, तो आप ही लोगों को चैनल है कमेंट कर दो, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आप लोगों को आपकी हर एक कमेंट का रिप्लाई मिल जाएगा। और कुछ बातचीत करनी हो तो इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम हैंडल भी आपको कहीं तो यहीं पे दिख रहा होगा। See you guys in the next video. Thanks for watching. Prashant Chaudhary.